Hello everyone, welcome back to my channel. Hope करती हूँ आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं भी ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ, तंदुरुस्त हूँ। तो सुबह का टाइम है, तो सुबह सुबह ही जो कपड़े डाल दिए थे मशीन में धुलने के लिए वो धुल गए, उसी को सुखा रही हूँ। तो जब मैं घर के अंदर चाय नाश्ता वगैरह करती हूँ उससे पहले जो कपड़े डाल ही देती हूँ, ताकि जो छोटा मोटा अंदर का काम करूँ तब तक जो कपड़े हैं वो धुल जाए। तो सारे कपड़े मैंने सुखा दिए। इसके बाद आ गई हूँ घर के अंदर। तो जो सोफ़ा के कवर है उसको मुझे लगाने बहुत ही मैले हो गए थे, तो इसको धुलने के लिए डाले थे। तो ऐसे ही जो कल बेडशीट है वो बिछा दी थी और एक बार जो दुपट्टा है उसको बिछा दिया था। तो आज मैं फिर से जो सूख गए तो इसको लगा दूंगी अच्छे से। मैं यहाँ पर सोफ़ा है उसको मैं झाड़ लूँगी ताकि जो भी डस्ट मिट्टी है वो निकल जाए। बस ऐसे ही थोड़े थोड़े टाइम पर मैं निकाल ही देती हूँ। जब पहले होते हैं तो मैं धुलने के लिए डाल ही देती हूँ, क्योंकि फ़िलहाल के लिए मेरे पास कवर एक ही है सोफ़ा के, दूसरे नहीं है। तो बस ऐसे ही जब मैं धुलने के लिए डालती हूँ तो ऐसे ही कुछ दुपट्टा या फिर कोई बेडशीट होती है उसी को मैं बिछा देती हूँ। तो बस यहाँ पर जो सोफ़ा के कवर है वो भी मैंने अच्छे से यहाँ पर लगा दिए और उसके बाद जो कुशन यहाँ पर नीचे पड़े वो भी मैं अच्छे से सेट कर दूंगी। तो सोफ़ा अच्छे से पूरा सेट हो चुकी है। अब जो दूसरा काम है घर का वो करते हैं। तो बस ऐसे ही सुबह सुबह जो मेरा डेली का रूटीन चलता रहता है, ऐसे ही जो मॉर्निंग का काम है मेरा सुबह सुबह स्टार्ट हो जाता है। तो जब आगे की जो डस्टिंग क्लीनिंग है वो करेंगे। तो यहाँ पर जो सोफ़ा से अटैच टेबल है जो कांच की है और फोल्डिंग है, तो उसी को मैं अच्छे से साफ़ कर दूंगी, क्लीन कर दूंगी। तो बस ऐसे ही छोटी छोटी हैबिट से जो हम घर का काम करते हैं डिवाइड कर देते तो आसानी से जो पूरा घर का काम है उसको हम मैनेज कर सकते हैं। तो बस ऐसे ही कपड़े से मैंने साफ़ कर दिया और थोड़ा सा यहाँ पर पानी डालूंगी। तो आज थोड़ा पानी है वो ही डाल दिए। कभी कभी क्लीनर से सफाई करती हूँ, तो ऐसा मेरा मल्टीटास्किंग चलता रहता है। आज ज़्यादा गंदा नहीं था तो बस ऐसे ही थोड़े छींटे पानी के डाल दिए और ग्लास को अच्छे से पूरा क्लीन कर दिया। इसके बाद जो ये मनी प्लांट है जो किचन के अंदर मैं रखती हूँ, तो बस ऐसे ही हफ्ते में एक बार मैं इसको पूरे दिन धूप दिखा देती हूँ। तो आज मैंने धूप में रख दिया है, तो इसको मैं बाहर की तरफ रख दिया। आ गई घर के अंदर। यहाँ पर जो टीवी का पूरा मेरा यूनिट है इसको मैं अच्छे से पूरा क्लीन करूँगी, साफ़ करूँगी। तो टीवी को पूरा अच्छी तरीके से मैंने साफ़ कर दिया। इसके बाद नीचे की तरफ जो सारी चीज़ें हैं तो ये फ़ोटो फ्रेम यहाँ पर रखी, उसको भी अच्छी तरीके से पूरा मैं डस्टिंग कर देती हूँ, क्योंकि जितना भी हम काम कर ले पता नहीं धूल आ ही जाती है, चाहे हम कितना कर लें। और दरवाजे के सामने ही यहाँ पर जो टीवी यूनिट है तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आ ही जाती है, तो इसको भी अच्छी तरीके से पूरा मैंने साफ़ कर दिया है, क्लीन कर दिया। और दूसरी तरफ उसको भी अच्छे से पूरा साफ़ कर दूँगी। और यहाँ पर जो ये रिपोर्ट है वो रखी हुई है जो मेरे देवर जी की, तो वो बाइक चलाते हुए गिर गए थे, उसको अस्पताल लेकर गए थे। बस थोड़ी सी उसको चोट आई थी, इसी की ये रिपोर्ट है। तो उसको फिर से जाना होगा तब ले जाएंगे यहाँ से। तो पूरा जो बाहर का काम है वो मैंने निपटा दिया है। यहाँ पर जो मेरे बेटे का कमरा है, बेड भी मैंने अच्छे तरीके से पूरा लगा दिया है।
उसके बाद पूरे घर में आती है झाड़ू लगाने के, तो ये वाला जो कमरा है वहाँ पर भी मैं झाड़ू लगा दूँगी। तो बस सुबह सुबह ऐसे ही भागम भाग वाला काम हमारा रहता है। तो मेरा बेटा का जो कमरा है वो भी अच्छी तरीके से पूरा मैंने साफ़ कर दिया, इसके अंदर डस्टिंग भी मैंने कर दी। अब आ चुकी हूँ बेडरूम में, तो ये वाला बेड है वो भी मैंने अच्छे से पूरा सेट कर दिया। इसके बाद जो ड्रेसिंग टेबल के पास सारी चीज़ें पड़ी थी वो भी मैंने अरेंज कर कर रख दी है। इसके बाद ये वाला जो कमरा है उसको भी अच्छी तरीके से पूरा मैं क्लीन कर दूंगी, साफ़ कर दूंगी। यहाँ पर भी मैं झाड़ू लगा दूंगी। बाहर की तरफ जो लिविंग रूम है, बाहर पूरा आंगन, उसको भी ऐसे ही पूरा जो साफ़ कर दूँगी। तो आज भी मेरा व्लॉग नहीं आया था, इसीलिए मैं यहाँ पर मुझे समय मिला था तो एडिटिंग कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर पर नहीं हूँ, मैं बाहर आई हुई हूँ। तो थोड़ा सा अगर आप लोगों को आवाज़ आ जाए वीडियो में तो सॉरी इसके लिए, क्योंकि मैं किसी को ऐसे बोल नहीं सकती कि बाहर आवाज़ मत करो, क्योंकि हम लोग घूमने के लिए आए हुए, तो मैं यहाँ पर हूँ। तो पूरे घर के अंदर मैंने झाड़ू लगा दिया है, पोछा अभी बाकी है, लेकिन खाना खाने के बाद मैं करूँगी। तो ये कल रात के जो बर्तन रखे हुए थे इसको मैंने सबसे पहले ड्रॉअर में लगाया, ताकि जो ये आज के चाय पानी के बर्तन है मैं वॉश करके इसके अंदर रख दूंगी। और यहाँ पर जो आटा है वो भी ख़त्म हो चुका था, पूरा हो चुका था, तो चक्की में पिसवा कर मेरा बेटा है वो लेकर आया है। तो ये छोटा वाला कंटेनर इसी के अंदर मैं ट्रांसफ़र कर कर रखती हूँ, बड़ा वाला जो डिब्बा है इसको मैं अंदर की तरफ रख देती हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा मेरे से आटा है वो गिर भी गया, तो हाथ के हाथ यहाँ पर मैं छान रही हूँ ताकि इसका डो बना कर रख दूँ। तो पूरा जो प्लेटफॉर्म काउंटर टॉप है इसको मैं अच्छे से पूरा साफ कर दूँ, क्लीन कर दूँ। इसके बाद ही जो चाय पानी के बर्तन है वो मैं वॉश करूँगी। तो आटा है वो भी मैंने गुथ लिया, इसको मैं अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी ताकि हाथ के हाथ जो भी बर्तन हुए इसको मैं धो दूँ, साफ़ कर दूँ। तो इसी तरीके से मैं आटा गूँथने के बाद ट्रांसफ़र कर ही देती हूँ ताकि एक्स्ट्रा बर्तन इसको हाथ के हाथ में वॉश कर दूँ। तो मेरा प्लेटफॉर्म काउंटर टॉप भी बहुत ही छोटा है, तो मैं सारी चीज़ें इसके ऊपर भर कर नहीं रखती हूँ। और वहाँ पर पूरा आटा आटा गिरा हुआ तो सबसे पहले मैंने वहाँ पर क्लीन किया है। इसके बाद ही मैं चाय पानी के जो बर्तन है वो करूँगी। तो आधा किचन काउंटर टॉप है मैंने क्लीन कर दिया है, तो पूरा घर अच्छे से सेट है और बर्तन है वो भी मैंने वॉश कर दिए। इसके बाद खाने की तैयारी है वो करी, दाल भी मैंने उबाल ली और यहाँ पर जो दाल का तड़का है वो दे रही हूँ। तो बस वही बेसिक मसाले ही डाले, राई, जीरा, हींग, हल्दी का पाउडर। उसके बाद कट कर कर जो मैंने ऑनियन रखी हुई थी वो डाल दिए, थोड़े से जो कट कर कर टमाटर रखे थे वो डाल दिए और उसके बाद जो कट कर कर हरी वाली मेथी रखी थी वो डाल दी। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद दाल है वो डाली। इसके बाद जो ड्राई मसाले वो सारे डाल दिए हैं और थोड़ा सा नमक यहाँ पर मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से डाला है। तो हमारी दाल तैयार है। लास्ट में यहाँ पर हरा धनिया है वो मैंने डाल दिया और एक साइड मैंने चावल है वो भी बना दिए और गर्मा गर्म रोटियाँ बनाई और फिर खाना खा लेंगे। तो यह है आज का हमारा खाना।
दाल, चावल, सलाद, रोटी एंड छाछ। छाछ के बिना तो हमारा खाना अधूरा है। इसके बाद जो किचन है उसको भी मैंने पूरा अच्छे से साफ़ कर दिया है, क्लीन कर दिया है। बर्तन है उसको भी मैंने कर दिया है। और सुबह के टाइम आज मैं पोछा नहीं कर पाई थी, तो अब मैं कर रही हूँ। तो बस मेरे बेटे के कमरे में वहाँ पर भी मैंने कर लिया है, बेडरूम में कर लिया। इसके बाद जो बाहर की तरफ पूरा लिविंग रूम आंगन है वहाँ पर भी अच्छे से पूरा साफ़ कर दूँगी, क्लीन कर दूँगी। तो कभी-कभी ऐसा होता है जब देर हो जाती है तो कभी-कभी मेरा जो पोछा रह जाता। आज ऐसा ही हुआ था मेरे साथ, पता नहीं काम करते करते कितना समय हो गया, तो थोड़ी सी मुझे देर हो गई थी। इसके बाद खाने की तैयारी करनी थी तो पोछा मैंने रहने दिया, तो सीधा खाने खाने के बाद मैं सीधा लग गई हूँ पोछा करने के लिए। तो पूरे घर के अंदर पोछा है वो भी मैंने कर दिया। अब जो बाहर की तरफ पूरा आंगन है उसको मैं अच्छे से क्लीन करूँगी, साफ़ करूँगी। तो ये फिनाइल वाला ही पानी था, इसी को मैंने यहाँ पर गिरा दिया। इससे मैं पूरा अच्छी तरीके से साफ़ कर दूँगी, क्लीन कर दूँगी। तो ये फिनाइल वाला पानी होता है तो छोटे-छोटे कोई भी कीड़े होते हैं तो नहीं आते हैं। तो पूरा आंगन अच्छी तरीके से क्लीन हो गए। और आंगन की सफाई करने के बाद जो सीधे कपड़े हैं वो मैं उतारूंगी और बैठकर आराम से पहले तय लगाऊंगी, इसके बाद थोड़ी देर में आराम करूंगी। तो पूरा आंगन उसको भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है, साफ़ कर दिया। बाहर जो मेरा एंट्रेंस है वहाँ पर भी अच्छे से पानी से जो फिनाइल वाला था इसी को मैंने गिरा कर क्लीन किया है, साफ़ किया है। और ये सारे जो कपड़े हैं वो भी सूख चुके हैं, तो हाथ के हाथ इसको भी मैं अंदर ले जाऊंगी। और बैठकर जो सारे कपड़े हैं वो फिर मैंने तय लगाए। तो सीधे मैं आप लोगों को रात को मिल रही हूँ, करीब सात बजे हुए हैं। तो यहाँ पर जो दिया है वो जला रही हूँ। तो ये वीडियो थोड़ा पुराना है, ये तुलसी विवाह था, इस दिन का वीडियो है। तो मैं बाहर जो एंट्रेंस में दिया जला रही हूँ। तो जैसे मैं दिवाली पर भी दिया जलाती हूँ तो तुलसी विवाह के दिन भी ऐसे ही मैं दिया जलाती हूँ। और एक दिया जो यहाँ पर तुलसी मैया के पास मैं जलाऊंगी। तो तुलसी मैया के पास दिया करने के बाद घर के अंदर दिया बाती है वो भी मैंने कर ली। और यहाँ पर अभी भी मेरे पास समय था तो ये हरे वाले जो मटर है घर के अंदर पड़े हुए थे, तो हाथ के हाथ इसको भी मैं निकाल कर रख देती हूँ। तो बैठकर अभी आराम से जो हरे मटर है वो निकालूंगी, क्योंकि खाना बनाने की थोड़ी देर, तो इसीलिए ये वाले मटर पड़े हुए तो इसको छील कर मैं रख दूंगी। दूसरे दिन फिर सब्जी बनानी होती है तो बहुत ही इजी हो जाता है, बस सीधा फ्रिज में से निकाला और सब्जी का तड़का दे दिया। तो सारे मटर है वो भी मैंने छील लिए। तो ये वाले जो डिब्बे हैं मैंने मीशो में से मंगवाए हैं, जो फ्रिज के अंदर बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो। I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नए वीडियो में नई उम्मीद के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।